इन नहर का श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा कैलाश गण इत जूमे गाएं, माता को भी सब देवी सजाएं कम्हा और विश्रू देव भी उपस्थिता, महातेव से अबना भय प्रतीक्षा आज का जानन भी देखो हर शाएं, माता पेता को जब हरित्रा लगाएं जय गडेश, जय गडेश, जय गडेश देवा, माता जाती बार भर्ती पिता महा देवा जय गडेश, जय गडेश, जय गडेश देवा, मता जाती बार भर्ती पिता महा देवा विवा, महा देव करें तो करें विवा, उससे हम है क्या पिता श्री? महा देव, महा देव का विवा ही तो आस्त्रे है हमारा, जो हम असुरों को देवताओं से मुक कराएगा संसार की रक्षा छोड़, भोग विलास में लिप्त रहने वाले देवताओं से अपनी रक्षा के लिए श्रम करने के लिए विवश हो जाते हैं हम लोग, इसका मूल का रण जानते हो क्योंकि त्रिदेव, ओन दुर्भल देताओं की शक्ती बन जाते हैं किंतु अब इस विवा की आड़ में देवताओं की शक्ती के श्रोत को ही चील लेंगे हम और उन्हें मुख कर देंगे उनके दाइत्तों से तेरताओं की अनुची धम को तोड़ेगा ये धंबासुर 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 कें तु पिताश्री असुर गुरू सुक्राचारी है इसकी अनुमाती देंगे बुब्दी भ्रेश्ट हो गए ये हैं उनकी वो असुर गुरू होकर भी बहादेव के तप में लीन है वो हमारा मार्ग दर्शन करने की योग्य नहीं हमें उनके सुझावों की आवश्यक्ता नहीं हम स्वैंब अपना मार्ग नियक करेंगे और समझ जगत पर अपना आधिप स्थापित करेंगे जो आज तक ना हो सका वो आप कैसे करेंगे पिता श्री वल्वान है प्राकर्मी है माया भी है है कि दूरदर्शिता की कमी है मेरे पुत्रों में कि तुनों पुत्रों जब देवादीदेव महादेव विभा के लिए दक्षन में होंगे तो देवताओं का शक्तिस्थल कैलाश सुरक्षा से रिक्त होगा ऐसे शुबलसर पर हमें कहां होना चाहिए पुत्रों कैलाश पर विजय पाते ही समस्त ब्रह्मान पर आदिपत्यस थापित होगा हमारा देवल हमारा महादेव महादेव को मा दोंगा मैं तो कैलाश से जाएंगे अवश्य किन्तों लॉट नहीं पाएंगे मैं कैलाश पर प्रतिष्टित होकर देवताओं को ऐसा पाट पड़ाओंगा कि सदे सुनन रहे गाओने क्योंकि दंबा सुर का दंभी उसकी शक्ति का स्थम्भ है अधिव तो क्यों प्राबोगगा पुर मैंटी लग्या को और देवार मैंटी लग्या अतियुक्त मुशक जी अद्भूत गनेश प्रस्थान करने का समय हो गया है गनेश और तुम अभी तक त्यारी हो रहे हो आप तो सजिद भी हो गया गनेश भला मुझे क्यों समय लगेगा क्योंकि विवाह तो हमारे माता-पिता का है ना चलो अब शीखर चले है हाँ बया चलते है अब चलो भी गनेश चलो आओ पूफा जी पूवा जी कहा है? श्त्रियों को सज्जित होने में अधिक समय लगता है गणेश हाँ ना अब किसी को तो बारात की शुभा बढ़ाने के लिए सज्जित होना होगा ना आप सबका स्वागत है सत्य कहा बुआ जी आपका सौंदर्य अनुपम है परन्तु वर कही नजर नहीं आ रहे हैं उन्हें भी सज्जित होने में समय लग रहा है क्या मैं तो कब से तयार हूं ना रहे हैं ये क्या पिता श्री आप अभी तक तयार नहीं हुए पुत्र मैं तो ऐसे ही तयार हूँ क्या आप विवाह में ऐसे ही भस्म लगा कर जाएंगे इसी वेश भूशा में जाएंगे हाँ पुत्र पूर में देवी सत्य और पार्वत्य के साथ विवाह के लिए ऐसे ही गया था मैं पिता श्री इस बार तो कुछ परिवर्तन हो सकता है ना मैं उच्चित कह रहा हूं ना मामा जी उच्चित है गनेश महादेव पूर्व में बारात लेकर तो आप ऐसे ही गये थे परन्तु वहां आपने अपना मनोरम रूप विद्धारन किया था हाँ वो बेवी मैना के कारण करने पर विवश हो गया था किन्तु इस बार तो रूप धनने का कुछ कारण भी नहीं नानी जी के कारण हाँ पत्र तुम्हारी नानी ने जब इन्हें इस रूप में देखा तो सशंकित हो उठीन और देवी पार्वती से इनका विवा करने से मना कर दिया परन्तु मेरे आग्रया करने पर जब इन्होंने अपना दिव्य मनोरम रूप धारन किया थाप कहीं जा मां भी आपका दिव्य रूप देखर प्रसन्न हो उठेंगे नहीं पुत्र कार्थिके नहीं गणेश मैसे ही जांगा हम पूर से ही विलम हो रहे हैं अब मैं बस और परिधान में अपना और समय नहीं गवा सकता है गणेश प्रतीत होता है पिताश्वी इतनी सरल्दा से नह अवश्य होगा शीक्र हमारी बुद्धी को कोई युक्ती अवश्य प्राप्त होगी अगनेश जब तक पिताश्री अपने रेश्मी बस्त्र और अभूशन धारण नहीं करेंगे हम उन्हें विवाह मंडप में स्थिती नहीं होने देंगे रिशिवर अत्री देवी अनूस्विया प्रणाम रिशिवर प्रणाम माता आप पुन्ह भूल गए प्रभू वदू के विवाह का जोड़ा सुहाक सिंदूर मंगला बुशन एवन फेरे लेते समय वदू के भाई के द्वारा जो धान के लावा का छिड़काव किया जाता है सभी वर पक्ष से ही आता है धन्यवाद देवी अब महादेव के आर्थी कर इस बारात का मंगल आशिश कीजिए उन्यवाद टार्थी आता है झाल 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 झाल